नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे operations performed by a lathe machine. जो lathe machine है उसकी सहायता से हम लोग कौन कौन से ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं। कल हमने बात की थी, जो पिछला वीडियो था उसमें बात की थी what are the basic components of a lathe machine and what are the functions of those components. उन जो कंपोनेंट थे क्या उनके फंक्शन थे और जो है कौन कौन से वो आपके कंपोनेंट थे। आज का जो टॉपिक है बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में ये बड़े क्वेश्चंस में आता है कि कौन कौन से ऑपरेशन हम लोग lathe machine से परफॉर्म कर सकते हैं। उसमें सबसे पहला है प्लेन turning. turning से मीनिंग क्या है कि किसी एक्सेस मटेरियल को एक्सेस मटेरियल को रिमूव करना किसी वर्क पीस के ऊपर से। और जो lathe machine है उसमें मोस्टली जो हम लोग वर्क पीस यूज करते हैं वो राउंड शेप का वर्क पीस यूज करते हैं। तो राउंड सर्कुलर जो जॉब है उस जॉब को रिवॉल्व करवाते हैं। तो रिवॉल्व जो करता है, सर्कुलर रोटेट जो करता है वो वहां पे चक होता है। तो चक की सहायता से हम लोग उसको रोटेट करके फिर एक्सेस मटेरियल को रिमूव करते हैं। और जो टूल होता है वो हमने पढ़ा है पीछे भी कि lathe machine जो है उसमें single point cutting tool use होता है, हमने इसके प्रिंसिपल में भी पढ़ा था। तो सिंगल पॉइंट कटिंग टूल की सहायता से जो हम लोग ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं वो ऑपरेशन है। और उसमें जो पहला हम लोग पढ़ रहे हैं वो है प्लेन turning का। तो प्लेन turning से मीनिंग क्या है कि जो वर्क पीस है, एक सर्कुलर वर्क पीस था, राउंड शेप का वर्क पीस, उस राउंड शेप के वर्क पीस की सहायता से हम लोग वहां पे एक्सेस मटेरियल को रिमूव कर रहे हैं। तो it means कि इसका जो टोटल डाया था वो वहां पे कोई मान लीजिए थ्री सेंटीमीटर था, इस सर्कुलर वर्क पीस का टोटल डाया जो था वो थ्री सेंटीमीटर था। अब हमें उसको रिड्यूस करना है और हमें उसको एक सर्टेन डिस्टेंस तक वो टू सेंटीमीटर रखना है। तो सर्टेन डिस्टेंस से मतलब टोटल इसकी जो लेंथ थी वो सिक्स सेंटीमीटर थी, तो सिक्स सेंटीमीटर में से ढाई सेंटीमीटर पे हमें वहां पे जो है मटेरियल को रिमूव करना था और वो जो उसका डाया करना था वो दो सेंटीमीटर करना था। तो वो हमने सिंगल पॉइंट कटिंग टूल की सहायता से किया और यहाँ से हम लोग इस टूल को स्टार्ट करते हैं और इस तरह से यानी लेफ्ट साइड में इसको प्रोसीड करते चले जाते हैं। वो इसकी जो फीड होगी और डेप्थ ऑफ कट जो लगेगा वो इतना कट लगेगा। दूसरी जो turning है वो है step by step turning. Step by step turning से मीनिंग क्या है कि एक ही जो turning थी उसमें स्टेप बाय स्टेप करते जाना, यानी एक से ज्यादा turning कर देना। तो ये पूरी जॉब थी, इस जॉब का वही तीन सेंटीमीटर डाया था और जो टोटल डिस्टेंस था, टोटल जो दूरी थी वही मान लीजिए छह थी या सात सेंटीमीटर थी। तो हमें दो जगह से यहाँ पे कट लगाना था, दो जगह से स्टेप बाय स्टेप turning करनी थी, दो जगह से turning करनी थी। तो जब दो जगह से turning कर देंगे या दो से ज्यादा जगह कर देंगे तो वो हो जाएगी स्टेप बाय स्टेप। तो पहला स्टेप हो गया, फिर आपके पास दूसरा स्टेप। जब हम लोग इस डायरेक्शन से चलते हैं, क्योंकि हम चलते इसी से हैं, तो इस साइड से राइट साइड से चलते हैं और लेफ्ट में प्रोसीड करते जाते हैं टूल की सहायता से। तो जब वो परफॉर्म करते हैं तो ये जो पहला स्टेप तो ये होता है और दूसरा स्टेप ये होता है। तो इस तरह से हम लोग एक्सेस मटेरियल को वहां से रिमूव कर देते हैं।
तीसरा जो है वो होता है टेपर turning. अब टेपर turning का मतलब क्या है कि जो एंगल है जॉब पे, जो सर्कुलर जॉब था उस पर कोई सर्टेन एंगल देना, ये एंगल दिया हुआ है इतना। अब ये एंगल देने से मीनिंग क्या है कि हम लोग उस पर जो जॉब थी उस पर 75 डिग्री पे कट लगाएं, 45 पे, यानी कि वो कोई सर्टेन हमें एंगल मिलेगा। तो उस एंगुलर जो कट होता है उसको हम लोग बोलते हैं टेपर turning. तो आगे से तो जो डाया है वो रिड्यूस कर देना और पीछे से कुछ ज्यादा डाया रखना, उसको बोलते हैं टेपर turning. ये हम लोग करते हैं जो कंपाउंड स्लाइड का प्रोविजन रहता है lathe machine में, lathe machine के कंपोनेंट्स में भी हमने पढ़ा था कंपाउंड स्लाइड। तो कंपाउंड स्लाइड जो रहता है उसकी सहायता से हम लोग इसको सेट कर लेते हैं टूल को, एक जो जितना भी टेपर करना है कटिंग, और फिर हम लोग टेपर turning करते हैं और इस तरह प्रोसीड करते हुए चले जाते हैं। तो ये होता है टेपर turning. नेक्स्ट जो ऑपरेशन है वो है ग्रूविंग, यानी ग्रूव कट करना। और ग्रूव से मीनिंग क्या होता है कि यहाँ पे एक एक तरह का इस तरह का स्लॉट बनाना ताकि वो आपका जो आगे से जो है आपका डाया वो उतना ही रहे, पीछे से भी डाया उतना रहे, बीच में एक सर्टेन जगह से, जैसे फॉर्म टाइप हम लोग कोई ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं उस तरह का ऑपरेशन परफॉर्म करना। तो इस तरह का इसमें टूल रहेगा और उसकी सहायता से हम लोग ग्रूव को कट कर देंगे, ये ऐसा ग्रूविंग बना देंगे, तो इसको बोलते हैं ग्रूविंग। नेक्स्ट है facing. Facing जो ऑपरेशन होता है, जो फ्रंट का जो फेस है सर्कुलर जॉब का, उस जॉब के फेस को क्लीन करना। तो यहाँ से हम लोग इस जॉब को क्लीन करते जा रहे हैं तो कंप्लीट सेंटर पॉइंट तक जाएंगे। तो यहाँ से जो मिड पॉइंट है, मिड पॉइंट से स्टार्ट होकर या तो वापस ला रहे हैं या फिर आगे की साइड उसको प्रोसीड करते जा रहे हैं। तो इस तरह से facing करते हैं। तो जितनी दूरी पे facing करनी है वो भी कर सकते हैं, कंप्लीट पे facing करनी है तो कंप्लीट पे भी। इससे मीनिंग क्या है कि जो जॉब है, सर्कुलर जॉब है, उसका फ्रंट वाला हिस्सा है उस पर टच करते हुए वहां पे मटेरियल को रिमूव कर देना जितना भी एमएम, या उसको केवल फिनिश करना है तो फिनिशिंग देने के लिए। इससे आपकी जो जॉब है उस जॉब की जो लेंथ है उसको भी हम लोग रिड्यूस कर सकते हैं। तो ये होता है facing operation. नेक्स्ट जो ऑपरेशन है वो होता है पार्टिंग ऑफ। किसी एक सर्टेन जगह से कोई पार्ट ऑफ कर देना, जैसे यहां से ये इतना डाया रखा, पीछे से इतना डाया रखा और बीच में एक केवल थोड़ी दूरी पे पार्ट को ऑफ कर देना, रिमूव कर देना, तो उसको बोलेंगे हम लोग पार्ट ऑफ। तो उसमें इस तरह का टूल यूज करेंगे वही, और इसको टच करके डायरेक्टली फिर हम लोग यूज करके पार्ट को ऑफ कर देंगे। तो ये होता है पार्टिंग ऑफ। नेक्स्ट जो ऑपरेशन है वो होता है बोरिंग का। हम लोग जो है ये जो lathe machine है, इस lathe machine पे बोरिंग का ऑपरेशन भी परफॉर्म कर सकते हैं। वैसे तो इसके लिए सेपरेट मशीन होती है और उसमें भी हमने पीछे वीडियोस में पढ़ चुके हैं कि बोरिंग मशीन। तो बोरिंग मशीन से मीनिंग क्या होता है कि जो ऑलरेडी ड्रिल्ड होल है उसको एनलार्ज करना। तो ऑलरेडी ड्रिल्ड होल था कोई, उसको एनलार्ज करना lathe machine की सहायता से। तो इसमें जो बोर का टूल है तो यहाँ पे जो यूज होता है वो काम करता है आपका टेल स्टॉक। तो टेल स्टॉक के हम लोग वहां पे प्रोविजन करते हैं लेथ का, lathe machine का टूल लगाएं और उसको इस तरह का प्रोविजन करते हैं कि रोटेट करवा सके। तो यहाँ पे जॉब फिक्स कर लेते हैं या फिर जॉब को जो है रोटेट करवाएं और उस फिक्स टूल को वहां पे नजदीक लेके आए। फिर हम लोग उसमें टच करेंगे और जो जॉब है वो आपकी सर्कुलर रोटेट होगी, या फिर आपके पास जॉब को फिक्स करेंगे और उस टूल को रोटेट करेंगे और रेसिप्रोकेट भी करेंगे ताकि वो वहां पे होल जो है उसको एनलार्ज कर दे। जैसे यहाँ पे ये आपका जो ड्रिल्ड होल था वो इतना ड्रिल्ड होल था, उस इतने ड्रिल्ड होल को हमने एनलार्ज कर दिया। तो यहाँ तक ये कटिंग टूल है आपका बोरिंग का, बोरिंग का टूल होता है तो वो आपका इतना मटेरियल को रिमूव करता हुआ चला जाएगा। तो इससे मीनिंग इस होल का जो इन, इनर जो डाया था वो और भी एनलार्ज हो गया। नेक्स्ट जो ऑपरेशन परफॉर्म है वो होता है थ्रेडिंग। हम लोग drilling की सहायता से थ्रेड भी कट कर सकते हैं, जिसको देसी आम भाषा में चूड़ियां बोलते हैं, तो वो थ्रेडिंग भी बना सकते हैं। तो थ्रेडिंग बनाने के लिए इस तरह का एक टूल होता है जिसमें सेंटर जो मिड पॉइंट है वो इसमें टच करते हैं, उसकी सहायता से हम लोग इसमें इस तरह से जो जैसा फिगर में मेंशन है इस तरह से हम लोग उसमें थ्रेड्स कट करते चले जाते हैं। तो ये होता है थ्रेडिंग का ऑपरेशन। नेक्स्ट जो ऑपरेशन है वो है वो होता है नर्लिंग का ऑपरेशन। नर्लिंग ऑपरेशन से मीनिंग जैसे माइक्रोमीटर है उसका रेचेट होता है, उसके ऊपर भी वो नर्लिंग का प्रोसेस इस तरह का प्रोसेस किया होता है जैसा इस फिगर में दिख रहा है। तो एक नर्ल टूल की सहायता से हम लोग इसको परफॉर्म करते हैं। तो नर्ल टूल, ये आपका नर्ल टूल होता है, इस नर्ल टूल की सहायता से वैसा ही बन जाएगा जैसा रेचेट पे मैं बात कर रहा हूँ, या फिर थिम्बल जो होता है माइक्रोमीटर पे, उस थिम्बल पे भी इसी तरह के बने रहते हैं। उनका बेसिक फंक्शन क्या होता है, ग्रिपिंग करने के लिए, होल्डिंग करने के लिए। तो वो उस तरह का प्रोविजन बनाना, तो उसको बोलते हैं नर्लिंग प्रोसेस। नेक्स्ट जो प्रोसेस है वो है drilling. इसमें ड्रिल की बिट है, उसकी सहायता से कोई वर्कपीस है, उस वर्कपीस में हम लोग होल प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो इसमें भी जो ड्रिल की बिट होगी उसको हम लोग प्रोविजन करेंगे कि जो राइट साइड में टेल स्टॉक रहता है lathe machine पे, उसकी जगह ड्रिल की बिट का यूज करें। उस ड्रिल की बिट की सहायता से हम लोग जो वर्कपीस है उसमें होल प्रोड्यूस कर सकते हैं। इसमें जो मशीन है ये तो मेन मेन ऑपरेशन है, और भी ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं, जैसे reaming का ऑपरेशन है कि क्लीन करना है, जो drilling से हमने होल बना लिया, प्रोड्यूस कर लिया, उसको क्लीन करना है, तो वो भी इससे प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो ये थे दोस्तों operations performed by a lathe machine. Exam point of view से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Thank you दोस्तों।